गुजरात के चोटीला में आई एक नीजी स्कूल में चात्रा के साथ चेड़ खानी का मामला सामने आया है आरोफे की स्कूल के संचालक बटुक बट्टी ने चात्रा के साथ चेड़ चाड़ की है मामला सामने आने के बाद स्कूल में पढ़ने वाली चात्राओं के परीजनों ने देर राज सडकों पर जाम लगा दिया था सुरेंद्र नगर जिले के चोटीला में आई कमल विध्या मंदीर में तकरीबन 600 से 700 चात्रा पढ़ाई करते है जिसमें स्कूल के संचालक बटुक बट्टी पर एक चात्रा ने छेड़ खानी का आरोप लगाया है चात्रा की माता ने इस मामले में कमल विध्या मंदीर स्कूल के संचालक बटुक बट्टी के खिलाब छेड़ खानी का मामला दर्च करवाया है चोटिलामा कमल विद्या मंदिर एक संस्थान चे एजुकेशन नी आमा एमना ट्रस्टी विरूद आक्षेप करवा मावे आता कि आम एक छोटी इकलिनी छेड़ती करी छे एना उपपर पुलिस तुरंत एक्षन मावी ने तुरंत काईदेसर कारवाई करी छे एना उपपर आ पुलिस तुरंत एक संचालक के सामने कानूनी कारिवाई करने की मांग के साथ गुसाई छात्रों के माता पिता ने चोटीला हाईवे पर चक्का जाम कर दिया था जिसके बाद गटनस्तल पर पुलिस ने पहुंच कर चात्राओं के परीजन उसे बातचीत की और उने समझाने का प्रयास भी किया और चात्रा के साथ चेरती करने वाले बटुक बट्टी के खिलाब सकते सक कारवाई का भरोसा भी दिया जिसके बाद चात्राओं के परिजन सडक से हट गए और दूसरे दिन सुबह ही इस मामले में आरोपी बटुक बटी को पुलीस ने हिरासत में ले लिया लेवा मावियुचे जेनाती आरोपी कोई चेना पेलू तवानु शक्यता जनती आने आमा साथ वरष्टी लिने दस वरष्टी सजा तवाने जे कलमोचे इंडियन पिनल कोड ना पासकोईट ने अट्रस्टी सेक्ट मा केम कि जे चोकरी अन्निसुचित जाती ना होवानु कार तो बहुत कड़क पगला पोलीस तरफ ते लेवा मायुचे माननिया सिक्षन मंत्री भुपेंदर सिंग चुडासमा साहब सवार्ती मारुवने स्पी साहब जोडे चारती पांच वकत फोन मा पन वात कही री कूप चिंता प्रकट कही री चे अने अमने बहुत कड़क सूच नाप्यों चे कि जे आरोपी चे एमना उपर कोई सिंपती वगर बहुत कड़क रीते एमना उपर एक्षन लिवा माटे सुरेंद्रे नगर से संभाद दादा साजीम बेलिम की रिपोर्ट झाल झाल